हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, त्रिकोणमिति का प्रश्नावली नंबर 8A है, जिसमें आप सभी को 1 से लेकर 15 तक सभी सवाल हल करवा दिए गए हैं। फ्रेंड्स, यदि अभी तक आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, उसको जाके आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपका 16 नंबर का सवाल है, यदि कास ए बराबर वन अपान रूट टू और साइन बी बराबर रूट थ्री अपान टू तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। आपका मान ज्ञात जो ज्ञात करना है, sine A cos B plus cos A sine B ज्ञात करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हल करके आपको समझाते हैं कि इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे 16 नंबर का है तो 16 नंबर लिख लीजिए और इसको आप पूरा हल करेंगे। देखिए कैसे हल करेंगे। यहाँ पे कास ए दिया है तो यहाँ पे लिखेंगे कास ए कितना है, वन अपान रूट टू है तो वन अपान रूट टू कर लीजिए। ठीक, अब देखिए यहाँ पे कास ए जैसे जैसे बता रहे हैं फ्रेंड्स उसी तरह आप स्टेप बाय स्टेप कीजिएगा, आप आसानी से इस सवाल को हल कर लेंगे। कास ए बराबर क्या होता है, फार्मूला लिखिए आधार अपान कर्ण। ठीक है, लिख लिया आप। देखिए कास ए का मान कितना दिया, वन अपान रूट टू दिया है, लिख लीजिए। आधार का मान कितना है, यहाँ पे लिखेंगे आधार एक है तो एक लिख लीजिए। और देखिए यहाँ पे कर्ण कितना है आपका, जब कर्ण देखेंगे तो कितना है रूट टू, तो रूट टू कर लीजिए। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड, जब इस प्रकार के सवाल लगाना होता है तो हमेशा आपको तीनों भुजा पता होना चाहिए, जैसे आधार, कर्ण और लंब पता होना चाहिए। यहाँ से आपको आधार तो पता है, कर्ण पता है, लेकिन लंब नहीं पता है, तो उसे पता करने के लिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, जो जो कि आपको बहुत अच्छे से बता चुके हैं। यदि आप पार्ट 1 नहीं देखे हैं इसका तो जाकर वहाँ पे देखें, सभी फार्मूला को एकदम बेसिक से बताएं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जब आपको लंब पता करना है तो यहाँ पे लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय लिखेंगे। क्या लिखेंगे, पाइथागोरस। ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय से, प्रमेय से। यदि पहले का जो वीडियो अपलोड किए हैं फ्रेंड्स उससे देखेंगे तो ये सब सवाल आपको एकदम सिंपल लगेगा, एकदम आसान लगेगा ना। ठीक है, पहले उसको जाके देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे फार्मूला होता है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। ठीक, यहाँ पे कर्ण का मान दिया है रूट में टू, तो रूट में टू कर लीजिए, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, बराबर आधार कितना एक, एक का स्क्वायर कर लीजिए। यहाँ पे लंब ज्ञात करना है तो लंब का स्क्वायर रहने दीजिए। अब देखिए रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से रूट हट जाता है तो सिर्फ दो बचेगा, एक का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक, और लंब का स्क्वायर हो जाएगा। एक को पक्षांतर के दो माइनस एक हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा लंब का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब दो में से एक घटाइए तो एक हो जाएगा, यहाँ पे लंब का स्क्वायर होगा। देखिए अभी इस स्क्वायर को हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अब इस स्क्वायर को सिर्फ हटाने के लिए लिखेंगे दोनों पक्षों का करणी लेने पर, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ठीक है, लेने पर। चलिए लेते हैं, रूट में क्या हो जाएगा एक, और ये क्या हो जाएगा रूट में लंब का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। देखिए रूट बोलिए या करणी बोलिए, दोनों का मतलब एक ही होता है। यहाँ एक का वर्गमूल कितना होगा एक, और यहाँ लंब का स्क्वायर है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका लंब, यानी कि आपका लंब का मान आया आपका एक आ गया। देखिए तीनों भुजा पता चल गया, आधार पता चल गया, कर्ण पता चल गया और लंब पता चल गया। तो अब अगला स्टेप में क्या करना है, देखिए जो मान ज्ञात करना पड़े उसको ध्यान से देखते हैं। यहाँ पे आपको साइन ए, देखिए आपका कोण क्या है ए, तो इसमें जितने ए वाले हैं उसका मान ज्ञात कर लीजिए। देखिए साइन ए है तो पहले यहाँ साइन ए का मान ज्ञात कीजिए। चलिए यहाँ पर लिखते हैं साइन ए, साइन ए बराबर फार्मूला क्या होता है आपका लंब बटा के कर्ण होता है, लंब बट अपान कर्ण। यहाँ लंब का मान कितना है, ठीक है, देखिए यहाँ पूरा देख लीजिए, लंब का मान एक है तो यहाँ पे एक लिखेंगे अंश में, हर में क्या कर्ण, कर्ण दो है तो कर्ण दो कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से देखिए कोण ए के अकॉर्डिंग आपका जैसे साइन ए ज्ञात कर लिए, कास, कास ए का मान पहले से दिया है तो इसको ज्ञात करने की जरूरत आपको नहीं है। अब देखिए यहाँ पे साइन बी दिया है तो साइन बी के अकॉर्डिंग पहले साइन बी से आपको कास बी यहाँ पे ज्ञात करना पड़ेगा, ज्ञात करने के बाद यहाँ पे मान रखना है। तो देखिए साइन बी लिखा है तो यहाँ पे साइन बी लिखिए आप, इसी प्रकार हल करेंगे जैसे अभी हल किए ना। यहाँ पे क्या लिखेंगे साइन बी, और साइन बी का मान कितना दिया है आपका करणी में तीन अपान रूट दिया। देखिए पहले देख लीजिए कितना दिया है आपका, कड़ी में तीन बटा के दो दिया है ना, तो कड़ी में तीन बटा के दो हो गया। अब इससे आपको लंब आधार कर्ण ज्ञात कर लीजिए पहले। देखिए इसका भी फार्मूला क्या होता है आपको याद होगा कि साइन बी बराबर फार्मूला, तो अभी जो आपको बताया है क्या होता है लंब बटा के कर्ण होता है। यहाँ पे करणी में तीन बटा के दो दिया है साइन बी का, तो आपका लंब कितना हुआ, लंब देखेंगे तो आपका लंब हो गया रूट में तीन, और कर्ण कितना हुआ, कर्ण हो गया आपका दो, ठीक। देखिए लंब पता है, कर्ण पता है, लेकिन इसमें आप आधार नहीं पता है, तो उसको पता करने के लिए आप क्या करेंगे, फिर पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। चलिए यहाँ पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है, प्रमेय से। अब देखिए फार्मूला लगाइए, यहाँ पे क्या है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, कर्ण का मान कितना दिया है, रूट में तीन है, अरे सॉरी दोस्तों कर्ण का मान दो है तो दो का स्क्वायर कर लीजिए। आधार दिया है, पता करना है आपको, तो आधार इसी तरह रहने दीजिए। लंब कितना दिया, लंब का मान कड़ी में तीन दिया तो कड़ी में तीन का स्क्वायर कर लीजिए, कड़ी में तीन का स्क्वायर हो गया। देखिए दो का स्क्वायर कितना होगा, दो दूना के चार होगा, यहाँ पे आधार का स्क्वायर रहने दीजिए। ला ये कड़ी तीन का स्क्वायर कितना होगा, तीन होगा, तीन को पक्षांतर कर लीजिए, चार माइनस तीन बराबर आधार का स्क्वायर।
देखिए चार में से तीन गया एक, यहाँ पर क्या करेंगे, आधार का स्क्वायर करेंगे। क्या करेंगे, आधार का स्क्वायर करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से स्क्वायर आपको हटाना है, तो स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे कि दोनों पक्षों की करणी लेंगे। क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, क्या लेने पर, करणी लेने पर। जब करणी लेंगे, अब देखिए क्या करेंगे, करणी में एक हो जाएगा और बराबर क्या होगा, करणी में आधार का स्क्वायर होगा। क्या होगा, आधार का स्क्वायर होगा। तो एक का वर्गमूल कितना होगा, एक, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा, ठीक। इसको आप कोष्टक में इस तरह कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए तीनों भुजा आपको पता चल गया, आधार पता चल गया, लंब पता चल गया, कर्ण पता चल गया। अब देखिए आप किसका मान ज्ञात करेंगे, तो सवाल जब आप देखेंगे तब समझ में आएगा किसका मान ज्ञात करना। देखिए सवाल में पूछ क्या रहा है, देखिए अब बी के कोण बी है तो बी के हिसाब से कास भी दिया है तो आपको कास बी ज्ञात करना पड़ेगा, और साइन भी, तो साइन बी तो साइन बी का मान तो यहाँ पे दिया है, आप ज्ञात किसका करेंगे, कास बी। यहाँ पे चलिए कास बी का मान लिखते हैं। देखिए यहाँ पे लिखेंगे कास बी, ठीक है। चलिए लिखते हैं cos B, cos B, cos B का फार्मूला क्या होगा, कास का फार्मूला क्या होता है, आधार अपान क्या होता है, कर्ण हो गया। आधार का मान कितना दिया है आपका, देखिए आधार एक आया है, देख लीजिए पहले यहाँ पे आधार का मान कितना है एक, यहाँ आधार के एक रखेंगे, अपान कर्ण का मान कितना है, कर्ण का मान है आपका दो, तो दो रख लेंगे, ठीक है। इतना मान पता चल गया। अब देखिए फ्रेंड्स आपको ज्ञात क्या करना है, तो देखिए यहाँ पे जो sine A cos B plus cos A sine B ज्ञात करना है, तो पहले इसको लिख लेते हैं। चलिए यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है, चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं, फिर इसके बाद हल करते हैं। आपको जो ज्ञात करना है, देखिए साइन ए, ठीक है, cos B plus cos A sine B, यही ज्ञात करना है। एक बार मिला लीजिए, देख लीजिए यहाँ मिला लीजिए पहले क्या ज्ञात करना है आपको, sine A cos B plus cos A sine B, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब मान रखेंगे, अब मान रख के इसको बस हल कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए देखिए करते हैं यहाँ पे साइन ए का मान जो आप निकाले हैं वन अपान रूट टू आया है, ठीक है। यहाँ पर किसी प्रकार का चिन्ह नहीं तो गुणा करेंगे। कास बी का जो निकाले हैं एक बटा के दो निकाले, एक बटा के दो कर लीजिए, प्लस है तो प्लस बनाइए। कास ए का मान आपका दिया है प्लस एक बटा के रूट टू, यहाँ पे गुणा का चिन्ह, साइन बी का मान दिया है मतलब निकाले हैं पहले से दिया है तो कड़ी में तीन बटा के दो कर लीजिए। एक बार आपको दिखा देते हैं, देखिए ये सभी मानों के यहाँ पर रखे हैं, एक बार दिखा देते हैं। देखिए कास ए की जगह कास ए का मान रखे हैं, साइन ए की जगह पर साइन ए का मान, फिर इसके बाद आपको साइन बी की जगह पर साइन बी का मान, कास बी का मान एक बटा दो है तो एक बटा के दो रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे रख के अब देखिए इसको हल कर लीजिए, एक लाइन का सवाल अब हुआ। अब क्या करना है फ्रेंड्स, अब आपको अंश का अंश में गुणा, यानी एक का एक में करेंगे एक हो जाएगा, और दो का रूट टू में करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो रूट टू हो जाएगा, प्लस एक का कड़ी तीन में करेंगे तो कड़ी तीन हो जाएगा, और दो का रूट टू में करेंगे दो रूट टू हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ देखिए फ्रेंड्स आपका क्या है, यहाँ पे जब इसके आधार को देखेंगे बराबर है तो अंश को क्या करना था, जोड़ना है तो जोड़ दीजिए, घटाना है तो घटा दीजिए। देखिए आपका हर बराबर है टू रूट टू है ना, टू रूट टू कर लीजिए, यहाँ पे वन प्लस रूट थ्री कर लीजिए, और यही जो आएगा फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्या होगा फ्रेंड्स, आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आपको इसी प्रकार से जैसे बताया है इस तरह आपको लगाना है। ठीक है, अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि आपका अगला नंबर का सवाल है क्या। आपका सत्रह नंबर का सवाल है, यदि tan theta equal to one upon A upon B तो सिद्ध कीजिए कि B sec theta upon A cosec theta equal to one. ठीक है, ये आपका सत्रह नंबर का सवाल है, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ये आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। इस सवाल को आप इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। ठीक है, 2024 के बोर्ड के एग्जाम में यह सवाल आ सकता है, तो इस सवाल को आप इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा क्योंकि यह सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में अभी तक आ चुका है। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, चलिए आपको हल करके समझाते हैं। सत्रह नंबर का सवाल जो है आप देखिए इसको कैसे हल कर, सत्रह नंबर का जो सवाल है यहाँ पे देखिए टेन थीटा का मान दिया है ना, टेन थीटा का मान दिया है ए अपान बी। आपको जो सिद्ध करना है B sec theta upon A cosec theta equal to क्या है, वन है। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे इसको, आप तो इसको दो विधि से लगा सकते हैं। आपको चलिए सिंपल विधि बताते हैं। ठीक है, एक तो है तो आपका लंब आधार कर्ण वाला जो जैसे ये बता रहे उस तरह हल कर सकते हैं। एक दूसरा तरीका आपको बताते हैं, पहले इसको लिखिएगा हल, हल लिख लिए। हल लिखने के बाद देखिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको टेन थीटा का मान दिया है, टेन थीटा का मान दिया है ए अपान बी। ठीक है, आपको जो सिद्ध करना है कि B sec theta upon A cosec theta equal to क्या, वन। ठीक है, यही सिद्ध करना है। अब देखिए क्या कर सकते हैं कि बी गुणे सेक थीटा को आपको बताएं हैं सेक थीटा का फार्मूला क्या होता है, तो इसको लिख सकते हैं वन अपान कास थीटा, लिख सकते हैं ना इतना, और अपान ठीक ए गुणे कोसेक थीटा को क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं वन अपान साइन थीटा। ठीक है, यदि आप वीडियो देखे होंगे तो ये फार्मूला आपको पता होगा कि इस फार्मूले को कैसे लिखते हैं। देखिए जब इस फार्मूले का प्रयोग करेंगे आप तो इस तरह कोष्टक बना लीजिएगा, और कोष्टक बना के चूंकि लिख लीजिएगा कि सेक थीटा बराबर होता है, इसका अपोजिट होता है वन अपान कास थीटा। ठीक है, फार्मूला देख लीजिएगा। और कोसेक थीटा बराबर फार्मूला होता है, कोसेक थीटा बराबर होता है वन अपान साइन थीटा। ये फार्मूला आपको पता होगा यदि वीडियो देखे होंगे मेरा तो। ठीक है, अब देखिए इसको क्या करेंगे, देखिए बी ठीक है, बी अपान ए कर लीजिए गुणा, ये क्या है, एक अपान कितना है, कास थीटा है, तो एक अपान कास थीटा लिखिए, गुणा का चिन्ह दीजिए। देखिए जब बटा के बटा रहा था, इसके बटा के इसका मतलब होता है कि आपको अंश में इसका भाग देना है, तो जब ये नीचे आपका भिन्न के रूप में होता है तो ये ऊपर जाता है तो पलट जाता है भिन्न, यानी ये हो जाएगा साइन थीटा ऊपर चला जाएगा और एक क्या हो जाएगा, एक नीचे हर में आ जाएगा, यानी पलट जाता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे, बी ए गुणा साइन थीटा के एक में गुणा करेंगे तो साइन थीटा होगा, कास थीटा के एक में करेंगे तो कास थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स एक फार्मूला आपको बताए होंगे कि tan थीटा बराबर फार्मूला होता है sine theta upon cos theta, ये फार्मूला आपको बताए होंगे, ठीक है। tan थीटा बराबर क्या होता है, sine theta upon cos theta. तो अब देखिए क्या करेंगे, बी अपान ए गुणा sine theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं, tan थीटा, तो यहाँ पे लिखेंगे tan थीटा, हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स अगला स्टेप बी अपान ए गुणा tan थीटा का मान कितना दिया है, ठीक है। देखिए tan थीटा का मान ऊपर दिया है, देख लीजिए आप कितना दिया है, tan थीटा का मान दिया है ए अपान बी, तो यहाँ पे क्या करेंगे आप लिखेंगे ए अपान बी, हो गया ए अपान बी। आपको ए से ए कटेगा और बी से बी कटेगा, ठीक है। यानी कि देखिए अब क्या आपका बचेगा, बराबर कर वन अपान वन बचेगा, ठीक है। एक का एक में भाग देंगे तो एक आएगा। और देखिए फ्रेंड्स आपको लाना कितना था, B sec theta upon A cosec theta बराबर वन लाना था, जो कि आप इसको जब हल किए हैं तो कितना आपका आया, वन आया है। तो देखिए जब ये आपका वन आ जाएगा तो इसको लिखेंगे कैसे, आप लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर होगा। इसी तरह जब सिद्ध करने वाला सवाल होता है तो इसी तरह लिखते हैं लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, या बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, ठीक है। या लिख सकते हैं यहाँ पे इति सिद्धम भी लिख सकते हैं, तीनों चीज़ में से जो आपको सही लगेगा वो लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। आपका अट्ठारह नंबर का सवाल है, यदि कास ए बराबर चार बटा के पाँच तो सिद्ध कीजिए कि tan A upon one plus tan square A बराबर sine A upon sec A आपको सिद्ध करना है। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे बोर्ड के एग्जाम में हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स ये आपका अट्ठारह नंबर का सवाल है। कौन सा सवाल है, अट्ठारह नंबर का, तो यहाँ पे अट्ठारह दे देते हैं। और देखिए क्या करना है, आपको क्या लिखा है, कास ए लिखा है पहले, तो यहाँ पे लिखिए कास ए बराबर फोर अपन फाइव, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको यदि टेन ए साइन ए और सेक ए का मान पता रहेगा तो आप इस पे मान रख के हल करके देखेंगे दोनों पक्ष बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आप पहले कास ए का फार्मूला लिखिए, यहाँ पे लिखिए कास ए, ठीक है। देखिए क्या होता है, आधार अपान कर्ण होता है, क्या होता है, आधार अपान कर्ण होता है। कर लिए, इसका मान कितना है, चार अपान पाँच। इसका मतलब आधार कितना हुआ आपका, आधार हुआ आपका चार, और कर्ण का मान कितना हुआ आपका, कर्ण का मान हो गया आपका पाँच। ठीक है, जब भी इस प्रकार के सवाल को लगाना रहेगा तो आपको तीनों भुजा पता होना चाहिए, आधार पता है, कर्ण पता है, लंब नहीं पता है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा। चलिए पाइथागोरस प्रमेय यहाँ पे लिखते हैं पहले, फिर इसको हल करते हैं। देखिए पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय, प्रमेय से, ठीक है, ठीक हो गया। इसका फार्मूला लिखिए। देखिए फार्मूला क्या होता है, जब फार्मूला लिखेंगे तो होगा फार्मूला कर्ण का स्क्वायर बराबर। अब तक फ्रेंड्स आप सभी को ये फार्मूला एकदम याद हो गया होगा, ठीक है, ये लंब का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कर्ण का मान पाँच है तो पाँच का स्क्वायर कर लीजिए बराबर, आधार कितना है चार है तो चार का स्क्वायर कर लीजिए प्लस लंब का स्क्वायर। देखिए पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस होगा बराबर, चार का स्क्वायर चार चौको सोलह होगा प्लस लंब का स्क्वायर पच्चीस, सोलह का पक्षांतर करेंगे तो माइनस सोलह हो जाएगा बराबर लंब का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब घटा लीजिए तो कितना बचेगा, पच्चीस में सोलह घटाएंगे नौ हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा लंब का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए दोनों पक्षों का क्या लेंगे, करणी लेंगे। लिखिए दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ठीक है, अब चलिए लिखते हैं इसको। करणी में कितना लिखेंगे नौ, और यहाँ पे करणी में कितना लिखेंगे लंब का स्क्वायर लिख लेंगे। ठीक, यहाँ नौ का वर्गमूल कितना होता है, नौ का वर्गमूल होगा तीन, और लंब का स्क्वायर है तो सिर्फ लंब हो जाएगा। अब यहाँ पे इस तरह घेर लीजिए, हो गया, लंब का मान भी पता चल गया, आधार पता चल गया, कर्ण पता चल गया। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपको क्या हल करना है, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। जब यहाँ पे फ्रेंड्स आप देखेंगे तो यहाँ पे दिया है टेन, ठीक है, तो यहाँ से पहले टेन ए का मान निकालना पड़ेगा, तो आप लिखिए टेन ए, जिसका जिसका दिया है मान उसको लिख लीजिए। देखिए टेन हो गया, टेन ऊपर टेन हो गया। अब यहाँ पे क्या निकालना है, साइन निकालना है, तो यहाँ पे साइन भी लिख लीजिए, एक ही निकाल लेते हैं। फिर इसके बाद क्या है, सेक ए है, तो सेक ए का मान लिख लीजिए, सेक ए भी ज्ञात करना है, पहले इसको लिख लेते हैं सेक ए, ठीक है, यहाँ पे इसका मान निकाल लेते हैं। चलिए फार्मूला लिखते हैं, सभी का फार्मूला आप सभी को पता होगा। टेन ए का फार्मूला होता है लंब अपान आधार, ठीक है, फार्मूला यही होता है। लंब का मान कितना दिया है, तीन आया है तो तीन लिखिए, आधार कितना है चार है तो चार कर लीजिए। ठीक, साइन ए का फार्मूला होता है आपका लंब बटा के कर्ण होता है, लंब अपान कर्ण। ठीक है, यहाँ पे लंब का मान कितना दिया है तीन, और कर्ण का मान पाँच है तो पाँच कर लीजिए। सेक ए का फार्मूला होता है कर्ण अपान आधार होता है, ठीक है, यहाँ पे कर्ण का मान दिया है कितना, पाँच है तो पाँच कर लीजिए, आधार का मान चार है तो चार कर लीजिए। ये तीनों मान ज्ञात कर लिए। अब देखिए जो सिद्ध करना है उसको लिख लीजिए, आपको दोनों पक्ष सिद्ध करना है ना, तो इसको यहाँ पे दोनों पक्षों को लिख लेंगे। देखिए कैसे लिखेंगे, हम लिख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं क्या दिया है आपका। यहाँ पे जो सिद्ध करना है आपको सिद्ध यही करना है। देखिए tan A upon one plus tan square A बराबर सिद्ध करना है आपको साइन ए अपान सेक ए, यानी देखना है कि दोनों पक्ष बराबर है कि नहीं बराबर है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि ये सभी मान रखना है। जो देखिए क्या, क्या मान रखना है, टेन ए का मान कितना है तीन बटा के चार, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन बटा के चार इस पूरे बटा में वन प्लस, ठीक है, वन प्लस टेन का मान कितना है तीन बटा के चार है, इस पे स्क्वायर है तो इस पे स्क्वायर कर लेंगे और बराबर, ठीक है, साइन ए का मान कितना दिया है तीन बटा के पाँच, यहाँ पे लिखेंगे तीन बटा के पाँच इस पूरे के बटा में। सेक ए का मान कितना है पाँच बटा के चार, पाँच बटा के चार कर लेंगे। अब इस दोनों पक्षों को हल कीजिए और हल करके देखिए कि इधर जो मान आता है और, और इस साइड को मान जो आते हैं बराबर आते हैं कि नहीं। देखिए कैसे हल करेंगे, हल करके बताते हैं। देखिए थ्री अपन फोर हो गया, वन प्लस इसका स्क्वायर तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह हो जाएगा बराबर। ये देखिए बटा के बटा है ना, तो देखिए तीन बटा के पाँच गुणा का चिन्ह बनाएंगे तो ये नीचे वाला भिन्न जो होता है पलट जाता है, यानी चार बटा कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, ठीक है, चार बटा में पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसी प्रकार इसको हल करेंगे। देखिए थ्री अपॉन फोर भिन्न का जोड़ घटाना तो आप सभी को आता होगा। देखिए सोलह के एक में करेंगे, सोलह प्लस मतलब सोलह के एक में गुणा कर लीजिए, सोलह के में सोलह और प्लस यहाँ नौ है तो नौ कर लीजिए, इसके बटा में क्या कर लीजिए सोलह है तो सोलह कर लीजिए, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, इस साइड में जो गुणा करें तीन का चार में करना है गुणा, तीन चौक को बारह हो जाएगा, पाँच के पाँच में करेंगे पचास पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। ये इस साइड को हो गया, अब इस साइड को बस हल करना है आपको। देखिए तीन बटा के चार अपान सोलह नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस, और सोलह है आपका तो बटा के सोलह कर लीजिए, और बराबर ये कितना है बारह बटा के पच्चीस, पच्चीस रहने दीजिए, इसलिए कि ये हल हो गया है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे कि देखिए ये बटा है, इसके बटा में आ गया ना, तो तीन बटा के चार गुणा का चिन्ह बनाए तो नीचे वाला भिन्न क्या होगा पलट जाएगा, यानी सोलह अपन कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, बराबर ये बारह बटा के पच्चीस है, बारह बटा के पच्चीस हो गया। अब देखिए चार से कटे चार के चार, चार चौको सोलह हो गया, चार का तीन में गुणा करेंगे चार तीन बारह, और पच्चीस है पच्चीस का एक में गुणा करेंगे पच्चीस हो जाएगा, और इधर का मान जब हल किए हैं तो पहले ही से बारह बटा के पच्चीस आ रहा है। अब देखिए दोनों पक्ष बराबर हुआ कि नहीं बराबर हुआ, तो इधर जो हल किए हैं इस साइड का मान और इधर जो हल किए हैं इस साइड का मान, दोनों मान जब बराबर आ जाएंगे तो यहाँ पर लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड लिख देंगे, ठीक है, या लिखेंगे इति सिद्धम ना, इति सिद्धम लिख दीजिए, या लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, या बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष। देखिए इस सवाल को जो हल किए हैं तो कैसे हल किए, पूरे सवाल को देख लीजिए एक बार और, ठीक है।
देखिए पूरे सवाल देख लिए आप। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं, ठीक है, कि अगला नंबर का आपका सवाल कौन सा है। देखिए फ्रेंड्स आप सभी का अट्ठारह नंबर का सवाल हल हो गया है। अब उन्नीस नंबर का सवाल हल करते हैं। क्या है, यदि साइन थीटा बराबर एक बटा के दो तो सिद्ध कीजिए कि तीन sine theta minus four sine cube theta बराबर एक सिद्ध करना है। तो पहले इस सवाल को यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि ये सवाल क्या है, फिर इसके बाद इसको हल करके आपको समझाते हैं कि इस सवाल का आंसर आप कैसे लिखेंगे और क्या करना है इसमें और सिद्ध करना। उन्नीसवां नंबर का सवाल क्या है, देखिए यहाँ पे उन्नीस नंबर का सवाल दिया है कि साइन थीटा बराबर कितना दिखा, एक बटा के दो। आपको सिद्ध जो करना है, यहाँ पे सिद्ध करना है कि तीन sine theta minus four sine cube theta बराबर एक सिद्ध करना है, ठीक है, इतना आपको सिद्ध करना है। अब देखिए इस सवाल को आप हल कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे साइन थीटा का मान दिया है, यहाँ पे सिद्ध करना है sine theta three sine theta minus four sine cube theta बराबर एक। यहाँ पे आप देखिए कैसे हल करेंगे। यहाँ पे आपको यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय लगा के तीन भुजा ज्ञात करने की आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है कि यहाँ पे आपको खुद साइन थीटा का मान दिया और सिर्फ साइन ए के रूप में इसका आंसर पूछ रहा है कि दोनों पक्ष बराबर है कि नहीं। तो यहाँ पे आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पे बस सिर्फ साइन का मान दिया तो साइन का मान रख लीजिए। देखिए तीन यहाँ पे गुणा का होगा, साइन थीटा का मान कितना दिया एक बटा के दो, एक बटा के दो कर लीजिए, माइनस चार गुणा साइन थीटा का मान कितना दिया एक बटा के दो दिया है और इस पर क्यू है तो इस पर तीन घात कर लीजिए। और आपको कितना सिद्ध करना, एक सिद्ध करना है ना, इसी को बस आप हल कर देंगे तो ये आंसर आ जाएगा। देखिए तीन का एक में करेंगे तीन और बटा के दो हो जाएगा माइनस चार गुणे एक, एक का क्यू करेंगे तो एक होगा और दो पे क्यू का मान कितना होता है, दो का क्यू होता है आठ, दो दूना के चार दूना के आठ हो जाता है, ठीक है, बराबर एक। यहाँ पे देखिए तीन बटा के दो माइनस चार से गुणा, देखिए चार के हम चार, चार दूना के आठ कट रहा है। अब एक का एक में करेंगे एक हो जाएगा और पाँच दो हो जाएगा और बराबर क्या लाना है आपको, एक लाना है, ठीक है। इस देखिए एक को आप लिख भी सकते हैं साथ साथ में और नहीं भी लिखेंगे तो इसमें कोई आंसर में गलती नहीं होता, इस चीज़ को जानते रहिए, ठीक है। इसको साथ में लिखते रहेंगे तभी ठीक है, नहीं भी लिखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है सवाल में। देखिए अगला, देखिए अब हर, हर बराबर तो घटा तीन में से एक गया दो, दो बटा के दो और बराबर क्या हो जाएगा एक हो जाएगा। आपको एक लाना, देखिए दो का दो में भाग दीजिए, दो के दो, दो के दो, कितना आएगा आपका एक होगा और एक बराबर क्या होगा आपका एक। और ये क्या हुआ दोनों पक्ष बराबर हो गया। जैसे ही दोनों पक्ष बराबर होगा तो इसको क्या लिखेंगे आप, यहाँ पे लिखिएगा कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, ठीक, सिद्ध हो गया सवाल, ठीक है। ये एकदम सिंपल सा सवाल था आपका उन्नीस नंबर का। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका 19 नंबर का सवाल हल हो गया। अब 20वें नंबर के सवाल को देखते हैं क्या है। यदि साइन ए बराबर एक बटा के तीन तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। आपको मान जिसका ज्ञात करना क्या है, cos A cosec A plus tan A sec A. अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या था कि 19वें नंबर के सवाल में था कि साइन थीटा का मान दिया था, तो यहाँ साइन और साइन दिया था तो इसका मान रख के हल कर लिए थे। लेकिन यहाँ पे क्या है, बीसवां नंबर का सवाल है कि साइन ए का मान दिया है, लेकिन यहाँ पे cos A cosec A tan और सेक ए, यहाँ पे आपको cos A cosec A tan A और सेक ए का मान पता होना चाहिए, तभी तो यहाँ पे रख के हल करेंगे। तो देखिए यहाँ पे पता है, तो यहाँ पे किस सवाल को कैसे हल करेंगे। तो देखिए यहाँ पे पहले से आपको ये सवाल लिख लिए बीसवां नंबर का, और यहाँ पे देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे। तो पहले आप तो यहाँ पे लिखिए, देखिए क्या लिखना है आपको कि साइन ए का फार्मूला लिखिए। साइन ए का जब फार्मूला लिखेंगे तो आपका फार्मूला इसका होता है लंब अपान कर्ण होता है, ठीक है। इसका मान कितना दिया, एक बटा के तीन दिया है, तो एक बटा के तीन लिखिए। और यहाँ पे लिखिए, देखिए यहाँ पे लंब का मान कितना हुआ आपका, जब लंब का मान होगा आपका एक हो जाएगा, ठीक है। और कर्ण का मान कितना होगा, कर्ण का मान होगा आपका तीन, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, कास ए और कोसेक इन सबका मान ज्ञात करने के लिए आपको तीनों भुजा पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पर लंब पता है, कर्ण पता है, लेकिन आपको आधार नहीं पता है। तो तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो यहाँ पर लिखिएगा पाइथागोरस प्रमेय से, प्रमेय से पहले निकालिए इसको। चलिए निकालते हैं, देखते हैं क्या आता है। जब यहाँ पाइथागोरस प्रमेय लिखेंगे तो आपका क्या होता है फार्मूला, कर्ण का स्क्वायर आधार का स्क्वायर। देखिए फ्रेंड्स, आपको तो ये सभी फार्मूला याद हो गया होगा अब तक ना, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। अब देखिए कर्ण का मान कितना है, तीन है, तीन का स्क्वायर कर लिए, आधार का स्क्वायर ज्ञात करना, आधार का मान तो आधार का स्क्वायर कर लीजिए, लंब कितना है एक, एक का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, आधार का स्क्वायर हो जाएगा प्लस एक का स्क्वायर एक होगा। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे कि यहाँ पे नौ लिखिए और एक को पक्षांतर करें तो माइनस एक आधार का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। देखिए नौ में से एक घटाएंगे कितना होगा, आठ बराबर आधार का स्क्वायर, ठीक। यहाँ पे देखिए स्क्वायर हटाने के लिए लिखेंगे दोनों पक्षों का, हर सवाल में इसी तरह करना है फ्रेंड्स, जहाँ पे ये पाइथागोरस प्रमेय लगेगा, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ठीक है। जब करणी ले लिए इस तरह करणी में लिखिए कितना, आठ, यहाँ पे लिखिए करणी में आधार का स्क्वायर, ठीक हो गया। अब देखिए, अब आठ का जैसे क्या निकालना है आपको, आठ का देखिए यहाँ पे आठ का जैसे आप एलसीएम निकालते हो तो जानते हो कितना से कटता होगा, दो से दो चौको आठ, फिर दो से दो दूना के चार, फिर दो से दो एक दो, जिसका देखिए दो दो का जोड़ा बनाते हैं का बाहर निकल जाएगा ना, तो यहाँ पे दो बाहर निकल जाएगा, कड़ी में कितना बचेगा, दो का जोड़ा नहीं बना तो दो हो जाएगा। और आधार बराबर कितना आया, आधार बराबर आया दो करड़ी में दो, ठीक है। अब देखिए दो करड़ी में दो आ गया आपका ना, यहाँ पे हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको लंब पता हो गया, कर्ण पता हो गया और लास्ट में आप आधार भी निकाल लिए। अब यहाँ पे जो मान पूछ रहा है, देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कास ए, कोसेक ए, टेन ए और सेक ए का मान पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि पहले आप इसका मान निकाल लीजिए। चलिए यहाँ पे निकाल लेते हैं। क्या दिया है कि कास ए दिया है ना, तो पहले कास ए का मान निकालिए। देखिए कास ए बराबर फार्मूला लिखिए, कास ए बराबर फार्मूला क्या होता है, आधार अपान कर्ण होता है। क्या होता है फार्मूला, कर्ण। देखिए आधार आया है आपका, यहाँ पे देख लीजिए, एक बार दिखा देते हैं फिर। आधार का मान दो करोड़ में दो आया है, तो यहाँ पे लिखेंगे आधार की जगह कितना लिखेंगे, आधार का मान दो करोड़ में दो है तो दो करोड़ में दो लिखिए, अपान कर्ण का मान कितना है, तीन है, तो यहाँ पे तीन कर लीजिए, ठीक। इसी प्रकार कास ए हुआ तो कोसेक ए का मान भी साथ में ज्ञात करना पड़ेगा, तभी तो यहाँ पे मान रखेंगे। तो कास ए कोसेक ए का फार्मूला होता है कर्ण अपान लंब, कर्ण अपान लंब हो गया। कर्ण का मान कितना है आपका, तीन है तो तीन कर लीजिए, और लंब का मान एक है तो एक कर लीजिए। अब देखिए यहाँ टेन ए दिया है तो टेन ए का भी मान ज्ञात करना पड़ेगा साथ में आपको। टेन ए बराबर होता है फार्मूला लंब अपान आधार होता है। क्या होता है, लंब अपान आधार। यहाँ पे लंब का मान कितना है, एक है, आधार का मान कितना है, दो कड़ी में दो है, ठीक है, दो कड़ी में दो है। इसके अलावा देखिए सेक ए है यहाँ पे, तो सेक ए का भी मान ज्ञात करना पड़ेगा आपको। तो सेक ए बराबर क्या होगा, तो ये होता है फार्मूला कर्ण अपान आधार होता है, कर्ण अपान आधार होता है। कर्ण का मान तीन दिया है तो तीन कीजिए, और आधार का मान कितना दिया है, दो कड़ी में दो है तो दो कड़ी में दो कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड, जब इतना मान आप ज्ञात कर लेंगे सब, इन सभी मानों को क्या करेंगे, बस इसमें आपको रखना है, ठीक है। चलिए देखिए आपको इसमें रख के हल करके बताते हैं कि आप इस सवाल को कैसे हल कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से पहले देखते हैं, यहाँ सवाल लिख लेते हैं, ठीक है, कि किसका मान जो ज्ञात करना। चलिए यहाँ पे लिखेंगे तो आप देख लीजिएगा, कास ए कोसेक ए दिया है, क्या दिया है, cosec A plus tan A दिया है तो टेन ए लिखेंगे, फिर इसके बाद दिया है सेक ए तो सेक ए लिखेंगे, ठीक। अब देखिए ये तो आपका सवाल है, आपका जो मान दिया है देख लीजिए एक बार कि कास ए दिया है दो कड़ी में दो बटा के तीन, तो यहाँ पे रख लीजिए मान। चलिए रख लेते हैं यहाँ पे सबका मान, कास ए का मान है दो कड़ी में दो, तो दो कड़ी में दो अपान तीन, यहाँ पे गुणा का चिन्ह, कोसेक ए का मान कितना दिया है, तो कोसेक ए का मान देख लीजिए फ्रेंड्स, कोसेक ए का मान दिया है तीन बटा के एक, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन बटा के एक लिखेंगे, ठीक है। चलिए तीन बटा के एक लिख लीजिए, तीन बटा के एक हो गया, प्लस टेन ए का मान कितना है फ्रेंड्स, तो टेन ए का मान देखिए एक बटा के दो कड़ी में दो है, तो यहाँ पे दो कड़ी में दो लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिख लीजिए एक अपान दो कड़ी में दो गुणा सेक ए का मान देख लीजिए फ्रेंड्स, ये सेक ए का मान है तीन अपान दो कड़ी में लिख लीजिए, सभी मानों के लिख लीजिए, पहले लिख लेंगे तब हल कर लेंगे। कितना है तीन बटा के दो कड़ी में दो लिख लिए। अब इसको आपको हल करना है, अब देखिए हल कैसे करेंगे, सिंपल तरीका देखिए, तीन से तीन कटा, तीन से तीन काट दीजिए, कितना हो जाएगा ये दो कड़ी में दो एक प्लस, देखिए तीन का एक में करेंगे तीन हो जाएगा अपान, देखिए दो कड़ी में दो का गुणा दो कड़ी दो में करना, देखिए दो दूना के चार होगा, कड़ी दो और कड़ी दो का करेंगे दो, यानी दो दूना के चार कितना हो जाएगा तीन बटा के आठ हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ से आप एक और आठ का एलसीएम निकालेंगे, यहाँ तीन आठ का इधर कर लीजिए, एक का इधर कर लीजिए, जब गुणा करेंगे आठ का इधर तो आठ दूना के कितना हो जाएगा सोलह कड़ी में दो, ठीक, एक का तीन में करेंगे तीन हो जाएगा और आठ का एक में करेंगे आठ हो जाएगा, ठीक है। और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा, ठीक है, यही आपका जो आ रहा है यही आंसर होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को इस प्रकार से सिंपल तरीका से लगाना था, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देख लेते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका बीसवां नंबर का सवाल हल हो गया है। अब इक्कीस नंबर का सवाल हल करके बताते हैं। यदि तेरह साइन ए बराबर बारह तो sec A minus tan A का मान ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, यहाँ पे सवाल लिख लिया पहले से, अब इसको हल करके आपको समझाते हैं कि इस सवाल को आपको कैसे हल करना है। देखिए फ्रेंड्स तेरह साइन ए बराबर बारह दिया है ना, तो यहाँ पे क्या करेंगे, पहले साइन ए का मान ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे साइन ए बराबर तेरह को पक्षांतर करेंगे तो बारह बटा के क्या होगा, इसके हर में आ जाएगा तेरह। अब यहाँ पे साइन ए का फार्मूला लिखिए, क्यों लिखेंगे अभी बताएं फ्रेंड्स। देखिए आपको सेक ए और टेन ए का मान पता रहेगा तो यहाँ पर रख के डायरेक्ट हल कर लेंगे, लेकिन सेक ए और टेन ए का मान पता करने के लिए आपको लंब कर्ण और आधार पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए साइन ए बराबर फार्मूला होता है लंब अपान कर्ण होता है, ठीक है, कर लिए आप। यहाँ पे साइन ए का मान दिया है बारह अपान तेरह, ठीक है। यहाँ से आपका लंब हो गया, लंब कितना हुआ बारह, ठीक है, और यहाँ से कर्ण कितना हो जाएगा तेरह हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स आपको अगली भुजा पता करने के लिए पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा, तो यहाँ पे लिखिएगा पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। चलिए हल कर लेते हैं पाइथागोरस प्रमेय से, प्रमेय, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय कीजिएगा। जब पाइथागोरस प्रमेय करेंगे तो यहाँ पे फार्मूला लिखेंगे कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर कर लेंगे, हो गया, ठीक है। अब देखिए कर्ण का मान कितना दिया, तेरह, तेरह का स्क्वायर कीजिए और आधार पता करना है तो आधार का स्क्वायर कर लीजिए, लंब बारह है तो बारह का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तेरह करेंगे तो एक सौ उनहत्तर होगा और आधार का स्क्वायर कर लीजिए, यहाँ से बारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, पक्षांतर कर लीजिए, एक सौ उनहत्तर चौ एक सौ चौवालीस को पक्षांतर करेंगे तो माइनस एक सौ चौवालीस हो जाएगा और बराबर क्या होगा आपका, आधार का स्क्वायर हो जाएगा, आधार का स्क्वायर। एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस घटाएंगे तो कितना होगा आपका, पच्चीस बचेगा। यहाँ पे होगा आधार का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों को करड़ी लेंगे। तो चलिए यहाँ पे, अब तो यहाँ पे लिख लीजिएगा कि दोनों पक्षों को करड़ी लेने पर, अब यहाँ डायरेक्ट हम लिख देते हैं। देखिए पच्चीस हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, करड़ी में आधार का स्क्वायर, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पच्चीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा, पाँच, और यहाँ पे हो जाएगा आधार। तो आपका आधार कितना हुआ, आधार हो गया आपका पाँच, ठीक है। अब आधार पाँच हो गए तो देखिए आपको लंब पता चल गया, कर्ण पता चल गया और आधार पता चल गया। आपको देखिए जो मान ज्ञात करना है किसका किसका, सेक ए और टेन ए, इसी का मान पूछ रहा है। तो यहाँ पे पहले सेक ए और टेन ए का ज्ञात कर लीजिए। तो पहले लिखिए सेक ए और किसका मान ज्ञात करना है, टेन ए का। तो यहाँ पर टेन ए लिख लीजिए। यहाँ पे सेक ए और टेन ए का फार्मूला लिखिए पहले, तभी तो लिखेंगे। यहाँ पे सेक ए का फार्मूला होता है कर्ण अपान आधार होता है, ठीक है। कर्ण अपान आधार हो गया, कर्ण का मान कितना है तेरह, तो तेरह लिखेंगे। आधार का मान कितना आया है, पाँच आया है। यहाँ पे एक बार देख लीजिए आधार का मान कितना है, पाँच है, तो यहाँ पे पाँच कर लीजिए। इसके बाद किसका मान ज्ञात करना है, टेन का, तो यहाँ पर टेन के मान फार्मूला लिखिए लंब बटा के आधार। यहाँ पे लंब का मान कितना है, लंब का मान बारह है तो बारह कीजिए, आधार का मान पाँच है तो पाँच कर लीजिए। देखिए आधार कितना है, पाँच है तो पाँच कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स आपको जो मान ज्ञात करना है यहाँ पे लिख लीजिए, क्या ज्ञात करना है एक बार दिखा देते हैं आपको कि sec A minus tan A ज्ञात करना है, तो यहाँ पे लिख लीजिए कि सेक ए और टेन ए का मान ज्ञात करना है, sec A minus tan A ज्ञात करना है, ठीक। अब यहाँ पे मान रख के हल कर लीजिए, ठीक है। एक लाइन का सवाल हल हो जाएगा। आप सेक ए का मान कितना है आपका, तेरह बटा के पाँच माइनस टेन ए का मान कितना है, बारह बटा के पाँच। आधार बराबर है तो सिर्फ घटाएंगे तो तेरह में से बारह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका, एक होएगा, अपन कितना होगा बटा के पाँच होगा। तो आपका आंसर कितना आया, एक अपन फाइव, और यही आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए इस प्रकार से सवाल को हल करना था, ठीक है। अब चलिए।